Uttarakhand में निकली बम्पर भर्ती। अब आप सोच रहे होंगे कि आपके बेरोजगारी की समस्या का अब होने वाला है समाधान। जी हाँ, बिल्कुल बेरोजगारी की समस्या का होने वाला है समाधान, लेकिन वो आपके लिए नहीं है। इसमें विधायक होना चाहिए, योग्यता कम से कम आप विधायक हों। अब विधायक के ऊपर कितने चार्जशीट लगे हों उसकी बात नहीं कर रहा हूं मैं, मैं ये बात कर रहा हूं कि अगर कोई व्यक्ति विधायक है तो उसके लिए भर्ती निकली है। भर्ती किसकी? Uttarakhand के मुख्यमंत्री की। जी हां, अब मैं आपको पूरी बात विस्तार से बताता हूं कि Uttarakhand के वर्तमान मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत जी ने अपना इस्तीफा भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा जी को सौंप दिया है। उन्होंने कहा कि अगर इस तरीके से मैं लगातार मुख्यमंत्री बना रहा तो Uttarakhand में संवैधानिक संकट पैदा हो जाएगा। संवैधानिक संकट क्या है? अगर कोई व्यक्ति मुख्यमंत्री बनता है, सांसद से मुख्यमंत्री बन रहा है किसी राज्य का, तो उसको छह महीने के भीतर कहीं ना कहीं विधानसभा में एंट्री करनी पड़ती है। लेकिन वर्तमान मुख्यमंत्री विधानसभा में एंट्री कर नहीं पाए। अब दूसरा संवैधानिक संकट यह है कि अगर ये उपचुनाव कराते हैं छह महीने के भीतर, तो ऐसी स्थिति छह महीने के भीतर बन नहीं पा रही है। लेकिन आर्टिकल 151 ये कहता है कि अगर विधानसभा चुनाव में एक वर्ष से कम का समय है तो आप उपचुनाव नहीं करा सकते। तो इसे कहते हैं संवैधानिक संकट। तो संवैधानिक संकट से निकलने के लिए सबसे बढ़िया तरीका क्या है कि भैया मैं इस्तीफा दे दूं। मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूं, मैं Uttarakhand के मुख्यमंत्री की बात कर रहा हूं। तो Uttarakhand के मुख्यमंत्री ने खुद यही सोचा होगा, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। इस तरीके से पद खाली हो चुका है, आवेदन कोई भी कर सकता है। अब देखना यह होगा कि Uttarakhand के जितने विधायक हैं उनमें से कितने ऐसे लोग हैं जो अपना दावेदारी करेंगे, अपनी दावेदारी किस तरीके से करेंगे, कितना ताल ठोक के करेंगे। क्योंकि दावेदारी जब टिकट लेनी होती है तो बहुत से लोग आते हैं, दावेदारी करते हैं, लेकिन मुख्यमंत्री पद के लिए कितने लोग दावेदार होंगे, कितने लोग दावेदारी करेंगे, ये मुझे नहीं पता। ये शायद कल जब राज्यपाल से मिलेंगे लोग तब समझ में आएगा, या ये भी हो सकता है कि अध्यक्ष को, राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा जी को ऑलरेडी दावेदारी सौंप दी गई होगी। और ये भी हो सकता है कि शायद जे पी नड्डा जी पहले डिसाइड कर चुके होंगे कि अब ये व्यक्ति मुख्यमंत्री बनेगा। व्यक्ति नहीं जी, विधायक, क्योंकि व्यक्ति मुख्यमंत्री नहीं बन सकता है, विधायक होना आवश्यक है, तभी वो मुख्यमंत्री बन सकता है। आपको थोड़ा सा दुख होगा, लेकिन फिर भी अगर आप विधायक बन जाते हैं, आप अपनी तैयारी जरूर करते रहिए। अगर आप विधायक बन जाते हैं तो आप भी मुख्यमंत्री बन सकते हैं। कभी भी कोई भी मुख्यमंत्री चेंज हो सकता है और मुख्यमंत्री कोई भी व्यक्ति विधायक के तौर पर अगर है तो वो बन सकता है। तो ये बेरोजगारी की समस्या का समाधान हो जाएगा अगर आप विधायक बन जाते हैं तो। दूसरी बात यह है कि इस पूरे प्रक्रम के बाद Uttarakhand के सियासी गलियारों में कितनी खलबली मचने वाली है। जाहिर सी बात है कि जनता क्या भारतीय जनता पार्टी पर उतना भरोसा कर सकेगी जितना भरोसा पहले कभी करती थी, क्योंकि इस दौरान जब तीन मुख्यमंत्री बदले हैं तो क्या भारतीय जनता पार्टी इस बात को किसी भी तरीके से लिख पाएगी, लोगों को समझा पाएगी कि हमने मुख्यमंत्री, पहला मुख्यमंत्री क्यों बदला, दूसरा क्यों बदला और तीसरा क्यों बदला? तो ऐसे बदलाव में वो क्या ऐसा तो नहीं कि जनता कहीं Uttarakhand के मुख्यमंत्री को बदलने के चक्कर में हो सकता है पार्टी को ही बदल दे। ये तो आने वाला वक्त बताएगा। आम आदमी पार्टी भी जोरों जोरों शोरों से तैयारी कर रही थी। आम आदमी पार्टी के कर्नल कोठियाल जी गंगोत्री से चुनाव लड़ने का मन बना चुके थे, खबरों में पूरी इंफॉर्मेशन आ चुकी थी, लेकिन अब तो जाहिर सी बात है मुख्यमंत्री ने खुद ही इस्तीफा दे दिया। आगे क्या होने वाला है बिल्कुल नहीं पता, ये आपको कल तक सारी जानकारी मिल जाएगी। तब तक के लिए देखते रहिए the Newswala network. अगर ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, साथ में फॉलो का बटन दबा लीजिए और वीडियो को शेयर जरूर कर लीजिए। अगर आप इसे यूट्यूब पर देख रहे हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया।